गुट मॉर्णिंग सावंध क्लास आज हमारी जो इंगलिश की क्लास है उसमें हमारा जो चैप्टर था सेकंड ता गुट प्रिंसेज उसमें हम प्रिवीज क्लास में दो तीन परग्राफ पड़ चुके थे तो हम आगे की क्लास स्टार्ट करते हैं दा प्रिंसेज लुक्ड इंटू दा पुल प्रिंसेज ने पुल के अंदर देखा शी सा अ ब्यूटिफुल फ्लावर महाँ पर क्या थे काफी ज्यादा खुबसूरत फ्लावर थे शी एर्ड़ वईस से उसने एक आवाज सुनी सी दा फ्लावर इस मोर ब्यूटिफुल दैन देखो यह जो flower है वो भी तुमसे ज़्यादा खुबसूरत है It gives joy to all यह सभी को क्या देते हैं? खुशी देते हैं, joy देते हैं But you don't give joy to anyone But तुम हो जो किसी को भी खुश नहीं करती हो या खुशी नहीं दे सकती The princess become angry and went into the place और princess को काफी ज़्याद गुसा गया और वो अपने place के अंदर अपने महल के अंदर आ गई As the As the sunset and the night came Sunset हो रहा था और रात होने वाली थी Lovely stars appeared in the sky और जो stars थे काफी ज़्याद लवली वो भी जो आसमान था उपर जो आकाश था उसके उपर दिख रहे थे The princess went to the pool again and looked into the water Princess वापस गई और पुल की तरफ देखी और वहाँ पर जो पानी था वहाँ पर देख रहे थी She saw a star उसे वहाँ पर क्या दिख रहे थे Stars दिख रहे थे She heard a voice say उसे वापस एक आवाज सुनाई दी और उसने जो आवाज थी उसने बोला See the star is more beautiful than you देखो वो जो stars है वो भी तुम से ज़्यादे क्या है Beautiful है It gives joy to all ये भी सभी को क्या देते है खुशी देते है But you don't give joy to anyone पर जो तुम हो वो किसी को भी खुशी नहीं देती हो The princess become sad and went into the place और फिर ये भी सुनकर के जो princess थी वो वापिस अपने कहां चली गई महल के अंदर चली गई She was not able to sleep the that night और वो पूरी रात थी जो सो नहीं पाई She thought that there were things more beautiful than her वो यही सोसती रही कि बहुत सारी चीज़ें जो काफी ज़्यादा सुन्दर है Now she was eager to know the third beautiful thing than her वो यही सोसती रही कि अब और आगे क्या beautiful चीज़ें देखने को मिलेंगी So आगे की class हम next class में पढ़ेंगे आगे का जो chapter है वो हम next class में पढ़ेंगे आज की आपकी class यहीं खतम होती है Thank you